दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों भारतीय राजव्यवस्था यानी Indian Polity के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है इसका भाग छः, जिसमें हम भारतीय संघ के विभिन्न पदाधिकारियों के वरीयता अनुक्रम, लोकसभा तथा राज्यसभा के राज्यवार सीटों की संख्या, लोकसभा अध्यक्ष और उनके कार्यकाल तथा लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर और लोकसभा उपाध्यक्ष से संबंधित महत्वपूर्ण प्रावधानों को कवर करेंगे। दोस्तों ये वीडियो विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के राजव्यवस्था खंड के साथ साथ टीजीटी पीजीटी नागरिक शास्त्र, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर तथा नेट जेआरएफ राजनीति विज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण भारतीय राजव्यवस्था के महत्वपूर्ण प्रश्नों का छठवां भाग। आइए सबसे पहले हम वरीयता अनुक्रम देख लेते हैं। दोस्तों वरीयता अनुक्रम यानी प्रेफरेंस क्या है, भारतीय संघ के जो विभिन्न पदाधिकारी हैं उनका क्रम। देखिए सबसे पहले वरीयता अनुक्रम में आते हैं पहले स्थान पर राष्ट्रपति, दूसरे पर उपराष्ट्रपति, तीसरे पर प्रधानमंत्री। तो देखिए राष्ट्रपति पहले पर, उपराष्ट्रपति दूसरे स्थान पर, तीसरे वरीयता अनुक्रम में तीसरे पर प्रधानमंत्री आते हैं, चौथे स्थान पर राज्यों के राज्यपाल अपने अपने राज्यों में और पांचवें स्थान पर भूतपूर्व राष्ट्रपति। छठवें स्थान की बात की जाए तो छठवें पर भारत के मुख्य न्यायाधीश और लोकसभा अध्यक्ष आते हैं। सातवें स्थान पर केंद्र में कैबिनेट के मंत्री, राज्यसभा और लोकसभा में विपक्ष के नेता, नीति आयोग के उपाध्यक्ष, भूतपूर्व प्रधानमंत्री और राज्यों के मुख्यमंत्री अपने राज्यों में इनका वरीयता अनुक्रम जो है सातवां है। दोस्तों सात क पर देखिए, सात क पर भारत रत्न से सम्मानित व्यक्ति आते हैं। आठवें स्थान पर भारत स्थित विदेशों के असाधारण और पूर्णाधिकारी, राजदूत तथा राष्ट्रमंडल देशों के उच्चायुक्त, राज्यों के राज्यपाल अपने राज्यों से बाहर और राज्यों के मुख्यमंत्री अपने राज्यों से बाहर, ये वरीयता अनुक्रम में आठवें स्थान पर हैं। नौवें स्थान पर वरीयता अनुक्रम में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश आते हैं। और इसी तरह नौ क पर संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक और मुख्य निर्वाचन आयुक्त आते हैं। वरीयता अनुक्रम में दसवें क्रम पर राज्यसभा के उपसभापति, लोकसभा उपाध्यक्ष, नीति आयोग के सदस्य, राज्यों के उप मुख्यमंत्री और केंद्र के राज्य मंत्री शामिल हैं। इसके अलावा दोस्तों ये जो वरीयता अनुक्रम है इसमें ग्यारहवें स्थान पर भारत के महान्यायवादी, कैबिनेट सचिव और उपराज्यपाल अपने संघ शासित क्षेत्रों में आते हैं। बारहवें स्थान पर जनरल अथवा उसके समान रैंक वाले सेनाध्यक्ष आते हैं। दोस्तों वरीयता अनुक्रम जो है ये केंद्र और राज्य सरकारों के विभिन्न पदाधिकारियों के पदक्रम से संबंधित है और इसका प्रयोग राजनीतिक समारोहों के अवसर पर किया जाता है।
और सबसे पहली बार देखिए 26 जुलाई उन्नीस को वरीयता अनुक्रम से संबंधित अधिसूचना जारी की गई थी और भारत का कैबिनेट सचिव भारत सरकार के सर्वोच्च शासकीय अधिकारी होता है। भारत का जो कैबिनेट सचिव है ये भारत सरकार का सर्वोच्च शासकीय अधिकारी है, इसको देख लीजिएगा। अब आइए संसद के बारे में देखते हैं। दोस्तों, संसद की संरचना किस प्रकार से होती है, इसके संवैधानिक प्रावधानों को देख लेते हैं। दोस्तों, संसद से संबंधित जो संवैधानिक प्रावधान हैं वो संविधान के भाग पाँच में अनुच्छेद उन्यासी से 122 में वर्णित हैं। और संसद जो है सरकार का अंग है, जिसके अंतर्गत राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा शामिल हैं। दोस्तों, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा से हमारी संसद बनती है। राज्यसभा उच्च सदन है संसद का और अनुच्छेद 80 में इसका वर्णन है। लोकसभा निम्न सदन है, अनुच्छेद इक्यासी में वर्णित है। संसद के कार्य क्या हैं? तो दोस्तों, संसद के कार्य केंद्र स्तर पर विधि निर्माण का कार्य है। यहाँ पर आइए देखते हैं दोस्तों लोकसभा से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को, जो आपके परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए लोकसभा की पहली बैठक कब हुई थी, कई परीक्षाओं में बार-बार पूछा गया है। तो लोकसभा की पहली बैठक 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। इसके प्रथम अध्यक्ष जी वी मावलंकर यानी गणेश वासुदेव मावलंकर थे और लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष श्रीमती मीरा कुमार हैं। दोस्तों, लोकसभा के सदस्य बनने की न्यूनतम सीमा 25 वर्ष होती है और लोकसभा का सत्राहूत यानी सत्र को बुलाना, सत्रावसान और विघटन करने का अधिकार राष्ट्रपति को है और इसको स्थगित करने का अधिकार लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर को है। आइए देखते हैं दोस्तों लोकसभा में सीटों की संख्या। दोस्तों, लोकसभा में अधिकतम जो प्रावधान है वो 550 सीटों का है, जिसमें राज्यों से हमारे 530 सीटें और संघ राज्यों से 20 सीटें, तो कुल 550 सीटें हो जाएंगी। लेकिन वर्तमान स्थिति ये है कि वर्तमान में पाँच लोकसभा सीटें हैं जो भरी हुई हैं। इसमें राज्यों से 524 प्रतिनिधि और संघ राज्य क्षेत्रों से 19 प्रतिनिधि हैं। और एक विशेष जानकारी आपके लिए बता दें जो नवीनतम अपडेट है, यदि राष्ट्रपति की राय में लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं हो तो वो लोकसभा में उस समुदाय के दो सदस्यों को मनोनीत कर सकता था। और ये प्रावधान 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा 25 फरवरी 2020 को समाप्त कर दिया गया है। तो अब ये जान लीजिए कि लोकसभा में जो आंग्ल भारतीय सदस्यों का मनोनयन होता था उसको 104वें संविधान संशोधन द्वारा समाप्त कर दिया गया है।
अब आइए देखते हैं दोस्तों लोकसभा सदस्य संख्या से संबंधित राज्य। इसमें हम चार्ट के माध्यम से या मैप के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। आप भारत का मैप जानते हैं दोस्तों, राज्यवार आंकड़े इस प्रकार से हैं। देखिए लद्दाख, लद्दाख में एक लोकसभा सीट, जम्मू कश्मीर में पाँच सीटें हैं, इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में आपकी चार सीटें हैं देखिए, और पंजाब में तेरह लोकसभा सीटें हैं और हरियाणा में दस लोकसभा सीटें। नई दिल्ली या एनसीआर जो है दोस्तों, एनसीआर हमारा जो है यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या सात है। और उत्तराखंड, यहाँ पर देखिए उत्तराखंड, यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या दोस्तों पाँच लोकसभा सीटें हैं। और सर्वाधिक लोकसभा सीटों वाला राज्य हमारा उत्तर प्रदेश है, जहाँ पर अस्सी लोकसभा सीटें हैं। बिहार में चालीस सीटें हैं और इसी तरह सिक्किम में एक सीट है दोस्तों, सिक्किम में एक हो गया। अरुणाचल प्रदेश में आपके दो सीटें हो गई। असम में चौदह लोकसभा सीटें हैं। इसके अलावा नागालैंड में एक हो गया, मणिपुर में दो हो गया और मिजोरम में आपका एक लोकसभा सीट है। देखिए यहाँ पर हम देख लेते हैं मिजोरम में एक लोकसभा सीट है, उसके बाद त्रिपुरा में लोकसभा सीटें दो हैं और मेघालय में दो सीटें हैं। बयालीस सीटें ये पश्चिम बंगाल में आपकी बयालीस लोकसभा सीटें हैं, चौदह लोकसभा सीटें झारखंड में हैं। और देखिए अगर जो राजस्थान की बात करें तो यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या 25 है, गुजरात में 26 है और मध्य प्रदेश में आपके 29 लोकसभा सीटें हैं। छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में 11 लोकसभा सीटें हैं और ओडिशा में 21 हैं। अब आइए और नीचे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए महाराष्ट्र में 48 लोकसभा सीटें हैं, गोवा में दो हैं और तेलंगाना में आपके 17 सीटें हैं। कर्नाटक में लोकसभा सीटों की संख्या 28 है, आंध्र प्रदेश में 25 लोकसभा सीटें हैं। देखिए दोस्तों केरल में लोकसभा सीटों की संख्या 20 है और तमिलनाडु में उनतालीस सीटें हैं। इसी तरह अगर जो हम केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अंडमान निकोबार में एक है दोस्तों, अंडमान निकोबार में एक लोकसभा सीट, चंडीगढ़ में एक है, लक्षद्वीप में एक है, दादर और नगर हवेली तथा दमन द्वीप में दो लोकसभा सीटें हैं और पुडुचेरी में आपकी पुडुचेरी में एक लोकसभा सीट है और लद्दाख में एक आपने जान लिया, जम्मू कश्मीर में पाँच लोकसभा सीटें हैं। तो ये हमारा पूरा आंकड़ा रहा। चंडीगढ़ में एक, लक्षद्वीप में एक, पुडुचेरी में एक, दादरा नगर हवेली और दमन द्वीप में दो, अंडमान निकोबार में जो है एक, इसके अलावा एनसीआर जो दिल्ली वाला एरिया है वहाँ पर सात, जम्मू कश्मीर में पाँच, लद्दाख में एक। तो ये हमारा पूरा जो राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में लोकसभा सीटें हैं उनके बारे में आपने जान लिया।
अब आइए देखते हैं लोकसभा अध्यक्षों का जो हमारा कार्यकाल रहा, पहले से लेकर अभी तक वर्तमान तक जो लोकसभा अध्यक्ष रहे हैं उनका कार्यकाल कितना रहा है। तो पहले लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर थे। इनका कार्यकाल 15 मई उन्नीस सौ बावन से 27 फरवरी 1956 तक था। दूसरे लोकसभा अध्यक्ष एम अनंत शयनम आयंगर थे, 8 मार्च 1956 से 16 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ। हुकुम सिंह तीसरे लोकसभा अध्यक्ष रहे, जिनका कार्यकाल 17 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ से 16 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक था। एन संजीव रेड्डी चौथे लोकसभा अध्यक्ष 17 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर। पांचवें लोकसभा अध्यक्ष डॉक्टर जी एस ढिल्लन थे, 8 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से 17 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर और 22 मार्च 1971 से 1 दिसंबर 1975 इनका कार्यकाल था। दोस्तों, छठवें लोकसभा अध्यक्ष बलिराम भगत थे, जिनका कार्यकाल 15 जनवरी 1976 से 25 मार्च 1977 रहा। सातवें नीलम संजीव रेड्डी 26 मार्च 1977 से 13 जुलाई 1977 इनका कार्यकाल रहा। आठवें लोकसभा अध्यक्ष के एस हेगड़े, जिनका कार्यकाल 21 जुलाई 1977 से जनवरी 21 जनवरी 1980। बलराम जाखड़, इनका कार्यकाल 22 जनवरी 1980 से 18 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी था। रवि राय 19 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 9 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे तक लोकसभा अध्यक्ष रहे। ग्यारहवें लोकसभा अध्यक्ष शिवराज वी पाटिल थे, जिनका कार्यकाल 10 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से 22 मई उन्नीस सौ छियानवे था। पी ए संगमा बारहवें लोकसभा अध्यक्ष रहे, 23 मई उन्नीस सौ छियानवे से 23 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे। इसी प्रकार जी एम सी बालयोगी, इनका कार्यकाल 24 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे से 19 अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे और 22 अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से 3 मार्च 2002 रहा। चौदहवें लोकसभा अध्यक्ष मनोहर जोशी थे। दोस्तों, 10 मई 2002 से 2 जून 2004 इनका कार्यकाल रहा। पंद्रहवें सोमनाथ चटर्जी 4 जून 2004 से 31 मई 2009 तक का कार्यकाल रहा। मीरा कुमार सोलहवीं लोकसभा अध्यक्ष, जिनका कार्यकाल 4 जून 2009 से 4 जून 2014 तक रहा। सत्रहवें लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन रहीं, 6 जून 2014 से 17 जून 2019 और वर्तमान में ओम बिरला हैं, जिनका कार्यकाल 19 जून 2019 से अब तक कंटिन्यू चल रहा है। तो ये था दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष यानी लोकसभा स्पीकर्स जो होते हैं उनका कार्यकाल सहित पूरी सूची।
परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। देखिए, केंद्र सरकार का विधायी अंग क्या है? तो विधायी अंग का मतलब कानून निर्मात्री संस्था केंद्र सरकार की संसद है। लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन किस जनगणना पर आधारित है? तो ये 1971 की जनगणना पर आधारित है। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है कब से? तो प्रथम अधिवेशन के लिए नियत तारीख से पाँच वर्ष लोकसभा का कार्यकाल है। आपातकाल में संसद की अवधि कितनी बढ़ाई जा सकती है? तो एक बार में एक वर्ष तक। लोकसभा के एक सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की प्रथम बैठक के बीच कितने का अंतर नहीं होगा? तो छह माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए लोकसभा के एक सत्र से आगामी सत्र के बीच। अगला प्रश्न है, लोकसभा या राज्यसभा में कोरम या गणपूर्ति कितना होता है? तो कुल सदस्य संख्या का एक बटे दसवां भाग। लोकसभा अध्यक्ष अपने निर्णायक मत का प्रयोग कब करते हैं? तो टाई या मत बराबर होने की स्थिति में। अगला प्रश्न है कि आम चुनाव के बाद नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ कौन दिलाता है? Pro tem speaker. Pro tem speaker की नियुक्ति कौन करता है? तो लोकसभा के लोकसभा के संदर्भ में राष्ट्रपति और विधानसभा के संदर्भ में राज्यपाल प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति करते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो लोकसभा उपाध्यक्ष को। लोकसभा अध्यक्ष को हटाया जा सकता है तो लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा। लोकसभा का प्रथम चुनाव कितनी सीटों के लिए हुआ था? तो ये हुआ था चार सौ नवासी सीटों के लिए। वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष हैं। लोकसभा को कार्यकाल पूरा करने से पहले भंग किया जा सकता है कैसे? राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर। और अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्तमान में लोकसभा निर्वाचन के लिए चुनाव व्यय की अधिकतम सीमा कितनी निर्धारित है? तो बड़े राज्यों के लिए सतहत्तर लाख और छोटे राज्यों के लिए उनसठ दशमलव चार लाख। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, तो ये थे गणेश वासुदेव मावलंकर। और अगला प्रश्न है, लोकसभा सचिवालय प्रत्यक्ष रूप से कार्य करता है किसके अंतर्गत? तो लोकसभा सचिवालय प्रत्यक्ष रूप से लोकसभा अध्यक्ष के अंतर्गत कार्य करता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर इस चार्ट के माध्यम से राज्यसभा के बारे में जो हमारे संविधान में प्रावधान है उनसे संबंधित तथ्यों को देखिए। दोस्तों, यहाँ पर आप अगर देखें तो राज्यसभा जो है ये उच्च सदन होता है और इसका राज्यसभा में कुल सीटें 250 होती हैं। इसका पदेन सभापति उपराष्ट्रपति होता है और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा 30 वर्ष होनी चाहिए। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्ष होता है और देखिए यहाँ पर राष्ट्र राज्यसभा अस्थायी सदन है और इसका निर्वाचन अप्रत्यक्ष विधि से होता है, प्रतिनिधित्व पद्धति और एकल संक्रमणीय पद्धति के द्वारा। राज्यसभा में कुल सीटों की संख्या 250 है, जिसमें राज्य और संघ क्षेत्रों से 238 सदस्य और राष्ट्रपति द्वारा साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र में 12 सदस्यों का मनोनयन किया जाता है। तो 238 और 12 मिलाकर 250 सीटें हो जाएंगी। सर्वाधिक राज्यसभा सीटों वाला जो राज्य है वो उत्तर प्रदेश है। आइए देखते हैं राज्यसभा या राज्यसभा सदस्य संख्या से संबंधित राज्यों को देख लेते हैं कि राज्यसभा के लिए किस राज्य में कितनी सीटें हैं, इनको देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में 4 राज्यसभा सीटें हैं। इसी प्रकार हिमाचल प्रदेश में 3 और इसके अलावा यहाँ पर पंजाब में देख लेते हैं 7 राज्यसभा सीटें और हरियाणा में आपकी 5 हैं। इसके अलावा दोस्तों एनसीआर जो दिल्ली है हमारा, एनसीआर में 3 राज्यसभा सीटें हैं और उत्तराखंड में राज्यसभा सीटों की संख्या 3 है। सर्वाधिक राज्यसभा सीटें उत्तर प्रदेश में हैं 31 और राजस्थान में 10 राज्यसभा सीटें, गुजरात में देखिए 11 हैं, मध्य प्रदेश में आपके 11 हैं और बिहार में राज्यसभा सीटों की संख्या 16 है और झारखंड में 6 और देखिए यहाँ पर देखिए पश्चिम बंगाल में 16 और इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट में चलते हैं तो सिक्किम में एक राज्यसभा सीट, देखिए असम में 7 सीटें हैं। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश में एक राज्यसभा सीट है और नागालैंड में एक, मणिपुर में एक और मिजोरम में एक, अ, राज्यसभा सीटें हैं। इसके अलावा त्रिपुरा में एक है और दोस्तों मेघालय में एक राज्यसभा सीट है। अब नीचे बढ़ते हैं, अ, साउथ की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में कितनी, अ, राज्यसभा सीटें हैं तो 19 सीटें हैं राज्यसभा की महाराष्ट्र में, 5 सीटें छत्तीसगढ़ में हैं, 6 झारखंड में हैं और आपने देखा है पश्चिम बंगाल में 16 है। इसके अलावा ओडिशा में 10 राज्यसभा सीटें हैं। फिर देखिए तेलंगाना में 7 हैं, गोवा में 1, कर्नाटक में 12 और आंध्र प्रदेश में आपके 11 सीटें हैं, तमिलनाडु में 18 और केरल में, केरल में आपके 9 राज्यसभा सीटें हैं। इसके अलावा एक सीट यहाँ पर देखिए केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी में है। तो ये पूरा जो हमने देख लिया राज्यसभा सीटों का आवंटन, मैप के माध्यम से हमने देखा कि किस राज्य में कितने राज्यसभा सीटों का आवंटन है। इसके अलावा दोस्तों 12 जो होते हैं नाम निर्देशित यानी मनोनीत सदस्य होते हैं जो राष्ट्रपति द्वारा साहित्य, कला, विज्ञान और समाज सेवा के क्षेत्र में अग्रणी व्यक्तित्व को राज्यसभा के लिए नामित किया जाता है।
अब आइए देखते हैं दोस्तों लोकसभा और राज्यसभा और विधेयक। देखिए विधेयक या बिल के कितने प्रकार होते हैं। तो विधेयक दोस्तों यहाँ पर देखिए चार प्रकार हैं। एक तो साधारण विधेयक यानी ऑर्डिनरी बिल, दूसरा वित्त विधेयक फाइनेंशियल बिल, विशेष विधेयक यानी स्पेशल बिल और धन विधेयक यानी मनी बिल। यहाँ पर देखिए दोस्तों वित्त विधेयक जो होते हैं वो वित्तीय विधेयक वन और वित्तीय विधेयक टू दो प्रकार के होते हैं। और विशेष विधेयकों में संविधान संशोधन विधेयक है, जिसमें संघीय संविधान संशोधन विधेयक में राज्यों की सहमति आवश्यक है और दूसरे गैर संघीय संविधान संशोधन होते हैं। आइए देखते हैं लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में जो प्रावधान है। दोस्तों अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार लोकसभा अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का चुनाव करती है। लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ लेते हैं, न कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के रूप में। और इसके अलावा दोस्तों अध्यक्ष उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष जो होता है अध्यक्ष को अपना त्यागपत्र दे सकता है। और लोकसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा इनको पद से हटाया जा सकता है। हालांकि चौदह दिन पूर्व इसकी सूचना देनी होती है। आइए देख लेते हैं अन्य परीक्षोपयोगी प्रश्नों को जो कि परीक्षाओं के लिए अति संभावित हैं। देखिए दोस्तों लोकसभा एक अस्थायी सदन होता है जिसे कभी भी प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा भंग किया जा सकता है। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। आपातकाल के समय संसद विधि द्वारा लोकसभा के कार्यकाल में वृद्धि कर सकती है, जो एक बार में एक वर्ष से अधिक नहीं हो सकता है। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है और लोकसभा में कोरम या गणपूर्ति कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस यानी पचपन सदस्य होता है। इसके अलावा अनुच्छेद 108 के तहत दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान किया गया है। लोकसभा अध्यक्ष दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है। अनुच्छेद 118 चार में इसका प्रावधान है। दोस्तों एक प्रश्न और पूछा जाता है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है। और दोस्तों एक महत्वपूर्ण प्रश्न और इस वीडियो से कि प्रथम लोकसभा का कार्यकाल 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन से 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक था, जबकि लोकसभा का प्रथम अधिवेशन 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुआ था। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का छठवां भाग, जिसमें आपने परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा जो आगामी विभिन्न परीक्षाओं के राजव्यवस्था खंड और राजनीति विज्ञान तथा नागरिक शास्त्र के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।